एक अच्छा इंडियन मील इनकम्प्लीट होता है बिना दाल के, और dal can be really boring to very exciting. मतलब डिपेंड करता है आपने कैसा तड़का मारा है। अगर आप सिर्फ जीरे और नमक का तड़का खा रहे हैं इट्स ओके, लेकिन अगर आप उसमें एक बढ़िया दाल फ्राई जैसे बनती है वैसा कड़क तड़का लगाते हैं, दाल के अंदर जान पड़ जाती है। आज हम बनाएंगे Chana Dal Fry, जिसके अंदर होगी चना दाल और एक बढ़िया सा पंजाबी स्टाइल तड़का। देखिए मेरे पास ये चना दाल है जो बॉईल करके मैंने रखी हुई है। इसको थोड़ी हल्दी के साथ मैंने बॉईल कर लिया था। खड़ी खड़ी है, पूरी अभी पकी नहीं, ऑलमोस्ट डन है। सबसे पहले इसमें जाएगा तड़का। तड़का मारेंगे घी के अंदर। इट्स ऑप्शनल, आप चाहें तो घी की जगह ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट घी इज ग्रेट। घी गर्म है, इसमें हम डालेंगे हींग, हींग का बढ़िया फ्लेवर, साथ ही सूखी लाल मिर्च, इसमें जाएगा जीरा, खूब सारा चॉप्ड गार्लिक। देखिए गार्लिक का एक बढ़िया फ्लेवर आता है, इसलिए गार्लिक थोड़ी सी ज्यादा मात्रा में। वाइल दिस इज हैपनिंग, इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ी सी हरी मिर्च। ना चिली में जितनी भी डालूं, चाहे पाउडर्ड हो या साबुत हो, वो स्वाद अनुसार आपके ऊपर है। गार्लिक को लाइटली भूनना है। ये ब्राउन भी हो गया है गार्लिक हमारा, इसमें जाएगा अनियन। अच्छे से गार्लिक भुन गया था, बढ़िया ब्राउन हो गया है। उसके बाद प्याज। देखिए जो दाल है ना, उसके अंदर जो सबसे बढ़िया फ्लेवर निकल कर आता है ना, वो भुने हुए गार्लिक का है, ना कि onions का। अनियन मतलब सपोर्टिंग इंग्रेडिएंट है, लेकिन गार्लिक का एक अच्छा भुना हुआ टेस्ट होना जरूरी है। इसी में हम डालेंगे चॉप्ड जिंजर। अब प्याज को क्या करना है कि लाइट ब्राउन तक लेकर जाना है, कंप्लीटली ब्राउन नहीं करना। प्याज तैयार है, इसमें जाएगी हल्दी, थोड़ा सा मिर्ची का पाउडर, गिव ए नाइस स्टर, और इसके अंदर डालेंगे हम चॉप्ड tomatoes, साथ ही थोड़ा नमक। और अब टमाटर को हमें भूनना है। टमाटर को ऐसे नहीं भूनना कि जैसे हम अनियन टोमेटो मसाला बना रहे हैं कि उसको मैश करना है। टमाटर थोड़ा खड़ा खड़ा होगा, परफेक्ट। हमें सिर्फ उसका वो कच्चापन निकालना है, दैट्स ऑल। और हाँ, दालों के अंदर ना, स्पेशली पीली दालों के अंदर डबल tempering यानी दो तड़के लगे तो बढ़िया रहता है। पहला तड़का जिस तरह हम बना रहे हैं और दूसरा तड़का टुवर्ड्स the end, सर्व करने से जस्ट पहले, यूजली घी और चिली का छौंक। टमाटर तैयार है, इसमें हम डालेंगे चना दाल। नोटिस करेंगे जो चना दाल मैंने बॉईल करी है उसको खड़ा खड़ा रखा है, टोटली मैश नहीं होने दिया। होगा क्या, अब तड़के के अंदर जब ये पकेगी और कड़ेगी तब थिकनेस देगी और तड़के का फुल फ्लेवर पकड़ लेगी।
As you can see जो दाल है कड़ गई है, थोड़ी सी मैश हो गई है और काफ़ी थिक भी हो गई है। एट दिस स्टेज इसमें हम डालेंगे चॉप्ड कोरिएंडर और थोड़ा सा लेमन। होता क्या है कि लेमन डालने से जितने भी spices हैं या जो दाल के अंदर कभी कभार ना बहुत ज़्यादा स्टार्ची फ्लेवर होता है उसको वो नीचे ले आता है। इसलिए टुवर्ड्स the end ज़रा सा नींबू, टर्न ऑफ द गैस, एक अच्छा स्टर और दाल फ्राई तैयार। चलिए इसे परोसते हैं। उसके बाद इस पर हम डालेंगे हमारा सेकंड तड़का। अब दूसरा तड़का, अभी जो सेकंड तड़का है टोटली ऑप्शनल है, लेकिन हमारे घर में जब भी दाल बनती है हमेशा घी का एक सेकंड तड़का ज़रूर लगता है। घी को मेल्ट कर लेंगे, इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी red chilli powder, turn off the gas, और ये जाएगा छौंक इधर तय। हम्म, Chana Dal Fry तो तैयार है। अब ये है बेसिक Chana Dal Fry. इसके अंदर अगर आप, अ, पकाते वक्त तड़के के साथ अगर आप लौकी डाल देंगे तो लौकी Chana Dal Fry, आप इसके अंदर पालक डाल देंगे तो पालक Chana Dal Fry, आप इसके अंदर कुछ भी हरी सब्जी डाल सकते हैं, आप इसके अंदर कोई भी हरे पत्ते वाली सब्जी डाल सकते हैं। चना दाल सब में रिल मिल जाती है। फिलहाल ये Punjabi style Chana Dal Fry done.